अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये प्यारा सा पोटुला का टावर या पर्सलेन टावर मैंने एक्चुअली पर्सलेन लगाने के लिए और नाइन ओ क्लॉक लगाने के लिए ही बनाया है, क्योंकि वो मुझको बहुत प्यारी लगती है और समर सीज़न में अच्छे से ग्रो भी करती है। इसके लिए मैंने ये लिटिल लिटिल बास्केट्स ली हैं और मेरे पास दो तरह के पाइप थे जिससे मैंने इसको तैयार किया है, एक छोटा एक थोड़ा बड़ा। कल मैंने जो शेयर किया था वो छोटा वाला प्लांटर था और आज ये मैं बड़े वाले पाइप का शेयर कर रही हूँ आपके साथ। कंस्ट्रक्शन स्पीड बढ़ाते हुए मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ, जिसमें आप इसको रिपीट देख सकते हैं। सेम मेथड से शू बॉक्स लीजिए, उसमें इन पत्थरों को रख दीजिए और पाइप को टिका कर पकड़े रहिए थोड़ी देर के लिए बस। और इस सीमेंट और मोरंग का वन वन रेशियो लेते हुए पानी डालकर ना गाढ़ा ना पतला, फिर भी सेट होने लायक आप मसाला तैयार कर लीजिए। और इन पत्थरों के ऊपर साइड से, आगे से, पीछे से, सब तरफ से आप इस पर डाल दीजिए और टैप कर दीजिए अच्छे से, ताकि ये पत्थरों के बीच बीच में भी पहुंच जाए और पत्थरों को चिपका ले। इस तरह से आप उसको इस किसी स्पून की हेल्प से या कन्नी की हेल्प से आप स्प्रेड कर सकती हैं और फैलाते हुए इस पत्थर को आराम से बना सकती हैं। ये लीजिए, मैंने इसको फिलअप कर दिया है और भर दिया है और स्प्रेड भी कर दिया है। 24 आवर्स के लिए आप इसको अच्छे से सुखा लीजिए और पानी भी डाल दीजिए सूखने के बाद।
ये अब छोड़ चुका है, इसका मतलब ये सूख गया है। तो हम इसको रिमूव कर देते हैं और फिर इस पर वाइट वॉश लगा देंगे।
वाइट सीमेंट से पेंट कर दिया है। और अब ये जो लोहे का इसमें आप टुकड़ा देख रहे हैं, ये कील लगाने की ज़रूरत नहीं है। यहीं पर हम बास्केट में एक होल बना लेंगे, थोड़ा छोटा पाइप के बराबर का, और फिर इसमें ही इसको सेट करके पहना देंगे। ये काटने के लिए आप नाइफ़ गरम करके भी बास्केट में होल तैयार कर सकते हैं। पहला तो ये तैयार हो ही गया है, इसमें मैंने कोई कील नहीं लगाई है, इस लोहे पर ही हमने सेट कर दिया है, वो थोड़ा बड़ा था। और इसके बाद नाइफ़ को गरम करते हुए पाइप में हम छोटे-छोटे से थोड़ी थोड़ी दूरी पर होल बना लेंगे और वहाँ पर अपनी कील एडजस्ट कर देंगे तीनों तरफ से, जिस पर हमारी दूसरी बास्केट लग जाएगी। और फिर उसके ऊपर थोड़ी दूरी पर, फिर उसके ऊपर थोड़ी दूरी पर, लास्ट में भी हम कील लगा देंगे। लेकिन फ़िलहाल मेरे पास अभी बास्केट एक और नहीं है, मैंने अभी तीन बास्केट ही इसमें सेट करी हैं। चौथी जब होगी तो मैं उसको भी उस पर सेट कर दूँगी।
ये देखिए, मैंने इस तरह से इस प्लांटर को बनाकर रेडी कर लिया है। ये एक बहुत ही अच्छा आइडिया है कम स्पेस में ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स लगाने का। और ये ब्यूटीफुल भी बहुत लगते हैं जब इसमें प्लांट ट्रेल करते हैं, उसके फ्लावर भी ट्रेल करते हैं, कितने खूबसूरत लगते हैं। जो पत्थर मैंने नीचे बनाया है या स्टैंड कह लीजिए, उसको पेंट कर दिया है ब्लू कलर से। और इस पाइप को वैसे वाइट ही छोड़ दिया है, थोड़े थोड़े से डॉट्स डॉट्स टाइप इसमें मैंने लगा दिए हैं। यहाँ ये हो गया है ब्यूटीफुल सा प्लांटर तैयार। Please like share and comment और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए प्लीज़। <laughs> अल्लाह हाफिज़ फ्रेंड्स, बाय।